गर्मियों में सौंफ का सेवन होता है बहुत फायदेमंद। जाने इसके दंग कर देने वाले बेहतरीन फायदे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, सौंफ का इस्तेमाल लगभग हर घर में किया जाता है। यह एक अच्छा माउथ फ्रेशनर भी है। यही कारण है कि रेस्टोरेंट और दूसरी जगहों पर खाने के बाद सौंफ दिया जाता है। इसका इस्तेमाल मसाले के रूप में भी किया जाता है। वहीं अचार हो या कोई भरवा सब्जी बनाने के लिए तैयार मसाले में सौंफ को ज़रूर शामिल किया जाता है। सौंफ की तासीर ठंडी होती है, इसलिए गर्मी में इसका यूज ज़्यादा किया जाता है। लेकिन इसमें पाए जाने वाले पोषक तत्व सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। इसमें कैल्शियम, सोडियम, आयरन और पोटेशियम जैसे खनिज तत्व पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक होते हैं। इसी बीच आज हम आपको सौंफ के फ़ायदों के बारे में बताने जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं सौंफ के फ़ायदों के बारे में। रेगुलर सौंफ खाने से आंखों की रोशनी तेज होती है। इसे मिश्री के साथ खा सकते हैं। खाली पेट सौंफ का सेवन करने से खून साफ होता है, जिससे चेहरे पर निखार आता है। बादाम, सौंफ और मिश्री को समान मात्रा में पीसकर रोज रात में और दोपहर में खाना खाने के बाद खाने से याददाश्त तेज होती है। महिलाओं के पीरियड्स अगर अनियमित हैं तो सौंफ का सेवन बहुत ही फायदेमंद होता है। गुड़ के साथ सौंफ खाने से आपको ज़रूर फायदा मिलेगा। अगर मुंह से दुर्गंध आती है तो इससे बचने के लिए नियमित रूप से दिन में तीन चार बार आधा चम्मच सौंफ जरूर चबाएं।